Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आरआरसी साउथ वेस्टर्न railway Hubli की तरफ से एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है। हुबली में बेसिकली क्या है, 344 छात्रों के लिए railway ने अभी अभी एक नोटिस जारी किया है। क्या कुछ उस नोटिस में बताया गया है वो हम लोग देखेंगे। साथ ही हम लोग बात करेंगे कि हुबली में यहाँ पे अभी तक कितने पैनल आ चुके हैं, कितने स्टूडेंट का अलॉटमेंट हो चुका है और उसके बाद कितनी सीट्स पर अभी अलॉटमेंट बाकी है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस छोटे से वीडियो में मिलने वाली है। मेक श्योर कि आप वीडियो एंड तक देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे जो है 15/5/2023 की डेट में अभी अभी यहाँ पे नोटिस जारी हुआ है south western railway railway recruitment cell Hubli की तरफ से। Notice for candidates who are found fit in B two to C one medical classification and number no sorry and no post allotted to them due to non availability of vacancies. ठीक है, तो यहाँ पे बी टू सी वन जिन स्टूडेंट को मिला था उनको पोस्ट की अवेलेबिलिटी ना होने के कारण कोई पोस्ट नहीं मिली है। Submission of appeal against the decision of first medical examination authority. ठीक है, तो यहाँ पे उनको मेडिकल यानी कि रीमेडिकल के लिए अपील करने का मौका मिला है। और आगे इन्होंने बताया है आफ्टर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ठीक है, और जहाँ जहाँ आपका मेडिकल या फिर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो हुआ था हुबली, बेंगलुरु, मैसूरू में, वहाँ पे इन्होंने बताया जिन स्टूडेंट को जो है, आ, ए टू और बी वन मिला था उनको पोस्ट दी जा चुकी है, जबकि बी टू सी वन जिनको मिला है उसमें बहुत सारे स्टूडेंट को पोस्ट नहीं दी गई है। However if any candidate is not satisfy, तो अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जो सेटिस्फाई नहीं है अपने मेडिकल स्टैंडर्ड से, तो यहाँ पे वो जो है 30 दिन के अंदर यानी कि नोटिस जारी होने के 30 दिन के अंदर आप लोग रीमेडिकल के लिए अपील कर सकते हैं। और the appeal should be sent to chairman railway recruitment cell Hubli. यहाँ पे ये एड्रेस दिया गया है, यहाँ पे आपको अपनी अपील भेजनी होगी। उसका प्रोसेस क्या होता है वो भी आगे मैं आपको बताऊंगा। और लास्ट डेट इन्होंने कहा है कि 14/6/2023 तक आपको ये अपील करनी होगी। Such an appeal will be entertained if only the candidate produce the medical certificate. आपको बेसिकली क्या करना होता है, जैसे अभी मान लो आपको मिला है बी टू, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक आपको परफॉर्मा दिया गया होगा मेडिकल सर्टिफिकेट का, वो परफॉर्मा ये वाला, ये आपको प्रिंट आउट करा के और बाहर जाके आपको एक मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना होता है। साथ में एक हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको बैंक से बनवा के लगाना होता है और आपको ये इस वाले एड्रेस पे भेजना होगा। फिर आपको रीमेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। अगर आपका मेडिकल स्टैंडर्ड चेंज हो जाता है तो वो एक हज़ार रुपये भी आपके वापस हो जाएंगे। साथ ही आपको railway में कोई ना कोई पोस्ट भी मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने पूरा प्रोसेस समझा है किस तरह से क्या आपको करना है। तो अगर आप रीमेडिकल के लिए अपील करना चाहते हैं तो उसको अच्छे से एक बार पढ़ लेना। ठीक है, डिमांड ड्राफ्ट जो है वो आपको यहाँ पे अपील वगैरह के लिए बनाना होता है, जैसा कि यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है एक हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट डी डी आपका बनता है। अब यहाँ पे स्टूडेंट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने स्टूडेंट हैं, टोटल 344 स्टूडेंट है। यहाँ पर registration number, name of candidate, father name दिया गया है, ठीक है, और आपका मेडिकल कहाँ हुआ था वो बताया गया है, और आपका फिटनेस जो मिला है वो बताया गया है। जैसे सी वन मिला है यहाँ पे देखो बहुत सारे स्टूडेंट को, बी टू और सी वन वाले ही हैं ऑलमोस्ट यहाँ पे कैंडिडेट। और ये पूरी लिस्ट आप देख सकते हैं, मैं आपको लास्ट में जाके दिखा देता हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको यहाँ पे कोई भी पोस्ट नहीं मिला है। देखो 344 कैंडिडेट हैं जिनको कोई भी पोस्ट यहाँ पे नहीं मिला है B to C one category के मिलने से। आगे यहाँ पे ये देखो इन्होंने बताया है परफॉर्मा है मेडिकल सर्टिफिकेट का, ये आपको बनवाना होता है। बाकी यहाँ पर इन्होंने जो मेडिकल के रूल्स एंड रेगुलेशन है उसका पीडीएफ भी साथ में लगा दिया है, तो किसी को अगर कोई आ, इसमें परेशानी है तो वो इनको अच्छे से रीड कर सकता है। अब चलिए हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि भाई यहाँ हुबली जोन में अभी तक कितने पैनल आ चुके हैं, कितने स्टूडेंट का अलॉटमेंट हो चुका है। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हुबली से एक आपका पैनल नंबर वन आया था जिसमें 1070 स्टूडेंट को अलॉट किया गया था, ठीक है। उसके बाद पैनल टू की बात करूं, दूसरा पैनल यहाँ से आया था, उसमें पाँच हज़ार पाँच सौ, सॉरी, पाँच हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट जो है उनको शामिल किया गया था। यहाँ से ऑलमोस्ट जो है छः हज़ार दो सौ बाईस कैंडिडेट के करीब जो है यहाँ पर अभी तक अलॉटमेंट हो चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखा जाए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी थी, सात हज़ार एक सौ सड़सठ, और उसमें से माइनस करते हैं अगर हम लोग इसको तो 945 के अराउंड, ठीक है। इसमें एक दो ऊपर नीचे हो सकता है, शायद एग्जैक्ट नहीं है लेकिन इतना ही रहेगा। 945 जो स्टूडेंट हैं, अब उनमें से यहाँ पे आप देख सकते हैं 344 तो बी टू सी वन के कारण बाहर हो जाएंगे, ठीक है। अब इनमें से मुश्किल ही है कोई एक दो स्टूडेंट को शायद री मेडिकल में मिल जाए, वैसे बहुत कम चांसेस होते हैं, बाकी शायद ना मिले। तो 344 तो ये बार कर दो, कुछ जो आपके पेंडिंग में उनमें से भी, यानी कि अच्छी खासी यहाँ से भी 500 के आसपास सीट निकलने के चांसेस हैं जो यहाँ पे सेकंड डीवी में यूज़ की जा सकती हैं। तो बड़ी खबर यहाँ पर है सभी स्टूडेंट के लिए, उनके लिए भी जिनको यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड मिला था। और मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे 500 तक की सीट्स आपको जो है सेकंड डीवी के लिए देखने को मिल सकती है, जिसमें कट ऑफ डाउन करके स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। तो ये था पूरा हुबली का डिटेल। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।